तो गाइज आपने इस वीडियो को क्लिक किया है तो आपको इस वीडियो में Rivot NX 100 electric scooter की सभी डिटेल आपको बताने वाला हूँ। ये electric scooter गाइज तबाही है, कुछ ही दिनों में ये electric scooter लॉन्च होने वाले, तो काफी डिमांडेबल वीडियो रहने वाला है। अभी तक यूट्यूब पे किसी ने भी इतनी इन्फॉर्मेशन इस कंपनी के बारे में, इस electric scooter के बारे में नहीं बताई होगी। टेस्टिंग से लेकर बैटरी तक एंड कितनी लाइफ चलेगी वहां तक हम जो है इस वीडियो में बात करने वाले हैं। एंड ये पूरी तरह से completely next generation electric scooter रहने वाली है। मार्केट में अभी तक इस electric scooter जैसे features, range and battery life किसी भी electric scooter में देखने को नहीं मिलने वाले हैं। तो चलिए यार विदाउट एनी वेस्ट टाइम शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस वीडियो थोड़ा सा लेंथी हो सकता है, बट आप सभी को पता है कि पूरी इन्फॉर्मेशन सबसे हटके हम देने की कोशिश करते हैं। तो Rivot NX 100 जो है कर्नाटक बेस्ड कंपनी है, जो कि 3-4 साल से कंपनी इस electric scooter के ऊपर टेस्टिंग कर रही है। काफी इन्होंने टेस्टिंग की, काफी लुक डिजाइन किए, काफी नेम्स भी इन्होंने डिसाइड किए थे जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। फर्स्ट रिवॉट मार्क 2 के बारे में इन्होंने डिजाइन किया था, उसके बाद Rivot NX 100 के बारे में भी डिजाइन किया था। बट ये आने वाले टाइम में इनकी जो है बजट electric scooter, मतलब हर प्राइसिंग के हिसाब से electric scooter मिलेगी। तो आने वाले टाइम में आपको दो नेम देखने को मिल सकते हैं। लेकिन उसके बाद इनको बहुत ही बड़ा टास्क जो था वो था गाइज इनके ऊपर बैटरी के ऊपर। जी हाँ गाइज, Rivot NX 100 में LFP battery मिलने वाली। इन्होंने शेयर भी किया था कि हम LFP battery पर काम कर रहे हैं। सबसे पहले इंडिया में LFP battery कम ही electric scooter में होती है, क्योंकि इसके पीछे गाइज रीजन एक है कि LFP battery पर प्रॉपरली उनको काम करना पड़ता है, काफी टेस्टिंग करनी पड़ती है, काफी BMS जो है इस पर फेल भी हो जाते हैं। तो प्रॉपरली जो सूट करता है BMS या इनकी जो टेस्टिंग होती है वो प्रॉपर तरीके से करनी पड़ती है, तब जाकर ये सक्सेस हो पाता है। बट गाइस सक्सेस होने के बाद जिसकी लाइफ होती है वो अप्रॉक्सली अगर आप जो है हर दिन स्कूटर को चार्ज करते हो तो 365 से अगर हम 5 ईयर तक पकड़ते हैं तो अप्रॉक्सली 1800 दिन आते हैं। तो अगर आप हर दिन चार्ज करोगे तो 5 साल तक ये आपकी बैटरी चल सकती है। एंड कोई भी जो है हर दिन electric scooter को चार्ज नहीं करता, 2 दिन में एक बार करते हो तो 10 साल तक आपकी बैटरी जा सकती है। एंड 3 दिन में अगर आप एक बार चार्ज करते हो तो 15 साल तक इसकी बैटरी की लाइफ जा सकती है, क्योंकि electric scooter में मेनली बैटरी ही बहुत ही बड़ा मेंटेनेंस होता है। तो बैटरी की लाइफ आपको अच्छी खासी मिलने वाली है। रेंज की बात करें तो रेंज आपको हर रिक्वायरमेंट के हिसाब से, हर बजट के हिसाब से मिलने वाली है। 120 किलोमीटर से लेकर 280 किलोमीटर तक रेंज मिलने वाली है। और इस electric scooter में काफी और भी फीचर्स है, जैसे कि इस electric scooter में रिमूवेबल बैटरी भी मिलने वाली है। उसके बाद बात करते हैं यार नेक्स्ट कंपोनेंट जो electric scooter में मेन होता है, मोटर के बारे में। मोटर आपको इसमें जो मिड ड्राइव की मोटर मिलने वाली है, जो कि बोला जा रहा था कि सिक्स किलोवाट की मोटर रहेगी, जिसकी अप्रॉक्सली स्पीड 100 प्लस के का स्पीड निकाल पाएगी। बट ये इंक्रीज भी कर सकते हैं क्योंकि अलग अलग मॉडल आने वाले हैं, तो आने वाले टाइम में ये चेंजेस भी कर सकती है, जिससे कि हम आगे बात भी करने वाले हैं। और इस Electric scooter में फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलने वाला है। फास्ट चार्जिंग है, रिमूवेबल बैटरी है, अच्छी खासी बैटरी की लाइफ है। तो यार गाइज इससे अच्छा आपको क्या चाहिए। और गाइज यही नहीं, और भी फीचर्स भी आपको इस Electric scooter में मिलने वाले हैं। फीचर्स क्यों सबसे हटके मैंने कहा, क्योंकि डैश कैमरा आपको Electric scooter में first time Rivot Motors provide करने वाला है। आने वाले टाइम में जो Launch event रहेगा उसमें वो अनवील करेंगे कि यार डैश कैमरा जो है प्रॉपरली फ्रंट एंड रियर में कैसे वर्क करेगा, सेफ्टी आपकी इंक्रीज हो जाती है। उसके बाद आपको डिस्प्ले बड़ा मिलने वाला है, दो टाइप्स के डिस्प्ले मिलेंगे, क्योंकि प्राइसिंग कम रहेगी तो आपको नॉर्मल डिस्प्ले भी मिलेगा। सेवन इंच का डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आप जो है राइडर मैनेजमेंट, मतलब राइडर की पूरी आप जो है सेटिंग कर सकते हो। किसी को Electric scooter देना है उसको स्पीड कितनी देनी है, रेंज कितनी देनी है, या लोकेशन वगैरह पूरी तरह से आप जो है ट्रैक कर सकते हो, सेट कर सकते हो। तो एब्सोल्युटली ये फीचर्स भी काफी Electric scooter में नहीं है। एंड वीडियो गाइज आपने यहाँ तक देख लिया तो प्लीज यार लाइक जरूर करना, क्योंकि यार आपके एक लाइक से हमें काफी मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो ज्यादा कुछ नहीं, 500 लाइक्स का टारगेट रखते हैं। सो आई होप आप जो है इजीली कंप्लीट कर दोगे, क्योंकि यार काफी इंफॉर्मेशन हमने निकाल के वीडियो बना रही है। तो फीचर्स के मामले में सबसे हटके Rivot NX होने वाली है। सो सब कुछ होने के बाद फाइनल इस कंपनी ने जो है एक रेडी टू लॉन्च का फोटो भी डाला था, जिसमें ये पूरी तरह से प्रॉपरली Electric scooter जो अनवील होने के लिए रेडी है वैसा भी कुछ दिख रहा था, जो कि 15 अगस्त 2023 को इन्होंने एक अपडेट भी दिया था कि हम जो है जल्दी Launch event रखने वाले, जो कि अप्रॉक्सली एक महीने के अप्रॉक्सली हो सकता है। सितंबर 2023 में इन्होंने बोला है, क्योंकि इस ब्रांड का टारगेट रहने वाला है कि स्टार्टिंग प्राइस जो है Electric scooter की वन लाख तक रहने वाली है, या under 1 Lakh रुपीज आप बोल सकते हो, क्योंकि इंडिया में काफी कस्टमर को लेनी है बट वो काफी कम ही Electric scooter अवेलेबल हो पाते हैं। एंड काफी बार हमने जो इनसे कांटेक्ट किया, मेल वगैरह करने के बाद इनकी तरफ से रिप्लाई यही मिल रहा है कि वन लाख से प्राइसिंग स्टार्ट होगी, जो कि अप्रॉक्सली टू लाख तक जा सकती है, जिसमें 280 किलोमीटर रेंज वाली Electric scooter आपको देखने को मिल सकती है। सो गाइज ये थी कुछ Rivot NX 100 की पूरी इंफॉर्मेशन जो कि अभी तक इनकी तरफ से देखने को मिली है। पूरी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में क्लियरली मैंने आपके साथ शेयर की है। आपको Rivot NX 100 electric scooter में क्या अच्छा लगा एंड क्या आने वाले टाइम में इसकी प्राइसिंग रह सकती है, आपका कोई भी सजेशन हो कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए।